दोस्तों स्वागत करता हूँ एक नए वीडियो में। यहाँ दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ जो घर का है, यहाँ प्लम्बिंग पाइप यानी जो drainage pipe होता है, घर का पानी निकालने के लिए वेस्ट पानी जो होता है उसको निकालने के लिए यहाँ पे पाइप डाला जा रहा है। तो दोस्तों जो घर का ड्रेनेज पाइपलाइन डाला जाता है तो उस टाइम में बहुत जगह हमने देखा है कि plinth beam जो घर का है वो बुरी तरीके से काट दिया जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि plinth beam को यहाँ पे बुरी तरीके से काट दिया गया है, उसमें कोई कंक्रीट ही नहीं बचा है। तो यहाँ जैसे आप ध्यान से देखिएगा तो आपको दिखाई देगा कि बीम को यहाँ दो दो जगह से काट दिया गया है, ये सिर्फ एक जगह है। आगे मैं आपको और दिखाऊंगा कि और आगे जो है कि कई जगह से बीम को काट दिया गया है, जहाँ जहाँ से टॉयलेट का वहाँ पे पाइप उतर रहा है, पाइप पास हो रहा है, किचन का जो पाइप है वहाँ से पास हो रहा है। तो ये देख रहे हैं कि बीम को काट के फिर यहाँ से बाहर निकाला, यहाँ से जो है ये ड्रेनेज लाइन सेप्टिक टैंक में हमारा जाएगा या फिर रोड पे इसको निकाल दिया जाएगा, रोड का जो नाली होता है वहाँ। लेकिन दोस्तों ये जो मकान है, इस मकान का जो लेवल है plinth beam पे आ रहा है, इसलिए plinth beam को यहाँ पे बुरी तरीके से काट दिया गया है। तो दोस्तों ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। आप यहाँ भी देख सकते हैं plinth beam के ऊपर का जो हिस्सा है पूरी तरीके से काट दिया गया है, सिर्फ सरिया वहाँ का दिखाई दे रहा है और सरिया से नीचे यहाँ पे पाइप है। तो फिर ये देखिए इसको फिर पाइप को ले जाने के लिए यानी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नब्बे एम एम का यानी लगभग ये चार इंच का पाइप है। तो चार इंच यहाँ पे बीम को अगर हम ऊपर से काट देते हैं तो उसमें सरिया भी कट गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो ये फिर बीम में मजबूती कहाँ रह गई, आप देख सकते हैं। और भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा, जैसे ये देखिए ये दीवार यहाँ पे चार इंच की दीवार चलाई जा रही है और इस दीवार को यहाँ पे लगभग यहाँ आप देख सकते हैं कि चार इंच पाइप के लिए पूरी तरीके से काट दिया गया है। यहाँ नीचे का बीम का हिस्सा जो सरिया निकला है वो भी काट दिया गया है। तो दोस्तों ये जो है बीम यहाँ से बिल्कुल इसकी मजबूती ख़त्म हो गई। आप जानते हैं कि एक मकान में जो plinth beam है उसका रोल क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। जैसे कि हम एक मकान बनाते हैं तो सबसे पहले हम फाउंडेशन के बाद जब अपना ग्राउंड फ्लोर पे, ग्राउंड लेवल पे आते हैं तो वहाँ हम plinth beam देते हैं। आप देख सकते हैं ये plinth beam एक दूसरे जितने भी कॉलम है सबको कनेक्ट करके जोड़ के रखा हुआ है। जितनी भी हमारी दीवार है वो सारी इस बीम के ऊपर ही आती है। यानी कि जब हम इस पर दो मंजिल तीन मंजिल जितना भी मकान बना ले तो उस दीवार का ऊपर का जितना लोड होगा दीवार के थ्रू हमारे कॉलम के थ्रू इस बीम पे आएगा। फिर बीम ये जितना हमारा फाउंडेशन है, फाउंडेशन का कॉलम है उस पर ट्रांसफ़र करता है, तब जाके हमारा मकान का जो लोड है ये लोड को बर्दाश्त करता है और इक्वली सब जगह डिवाइड करता है।
तो
दोस्तों plinth beam का इतना इंपॉर्टेंट रोल होता है कि वो पूरा जो लोड है बिल्डिंग का बर्दाश्त करता है और उसी बीम को आप काट दे रहे हैं, उस बीम को आप बिल्कुल ख़त्म कर दे रहे हैं, उसके सरिया को काट दे रहे हैं, तो फिर वो आगे कैसे उसको लोड को आगे कैसे बढ़ाएगा, वो लोड को आगे कैसे ट्रांसफ़र करेगा, वो वहीं से उसका कनेक्शन ख़त्म हो जा रहा है। तो फिर ये बिल्डिंग का वहीं से फेलियर होने का, गिरने का चांस बन जाता है। तो इस तरीके का मिस्टेक आपको नहीं करना है। मैं आगे आपको वीडियो में डिटेल में बताऊंगा कि अगर हम उस तरीके का मान लीजिए कि plinth beam के लेवल में ही हमारा पाइप निकल रहा है तो फिर हमको क्या करना चाहिए, तो आगे वीडियो में बने रहिएगा। अब देखिए यहाँ आपको करना क्या चाहिए था कि थोड़ा सा plinth beam का जो लेवल है वो आपको ऊपर उठा लेना चाहिए था जब आप बनाते हैं उसी टाइम में, या तो उसके बाद करना क्या चाहिए था कि जो पाइपलाइन जितनी भी गई है आप कोशिश कीजिए कि जो आपका बीम है बीम के नीचे से पास कराया जाए। जैसे आप जानते हैं कि ज़्यादातर हाँ, यहाँ आपको दो पाइप दिख रहा होगा, एक यहाँ पे छः इंच का लगभग आपका एक छः इंच का पाइप है और एक है चार इंच का। तो लगभग मान लें तो हाँ, ज़्यादातर देखा जाता है तो एक सौ पंद्रह एम एम या डेढ़ सौ एम एम का पाइप हम मकान में एक वेस्ट वाटर के लिए और एक फिर हमारा जो गं, गंदगी टॉयलेट वगैरह का होता है उसको निकालने के लिए लगाते हैं। तो दो पाइप यहाँ पे ले जाते हैं। आगे देखिए वहाँ से वो चार पाइप निकल रहा है, यहाँ एक मेन चैम्बर बन रहा है। तो ये जितनी भी पाइप है दोस्तों, जितना भी ये है, सब आपको बीम के नीचे से पास कराना चाहिए था। ऐसा नहीं है कि बीम को काटते हुए उसको आगे लेके जा रहे हैं या फिर बीम के ऊपर से आप ले जाइएगा तो फिर आपका टॉयलेट ज़्यादा ऊपर उठ जाएगा। तो आप कोशिश कीजिए कि टॉयलेट उसी लेवल में बनाया जाए, किचन उसी लेवल में बनाया जाए जितना लेवल पे आपका फ़र्श है। बस उस पाइप लाइन को क्या करें, हम बीम के नीचे से लेके जाएं। जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं आगे आपको दिखा रहा हूँ कि जितनी भी यहाँ पे पाइपलाइन गई है वो बीम के नीचे से पास करते हुए तब उसके चेम्बर में ले गया ले जाया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि बीम के नीचे से ये जा रहा है, क्लियर आपको दिख रहा होगा। तो ये फिर चेम्बर में जाएगा, चेम्बर से फिर वो वहाँ पे आगे निकल जाएगा जहाँ भी इसको निकालना है सेप्टिक टैंक। या फिर मान लीजिए कि आपका फ्लोर ज़्यादा ऊपर है या plinth beam आपका डाउन में है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि बीम को नहीं काटे, बीम के ऊपर से दीवार वहाँ पे तोड़ के वहाँ से पाइपलाइन को निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे दूसरी जो मिस्टेक की गई है, आप देखिएगा कि ये जो पाइपलाइन छत से उतारा गया है, यानी कि रेन वाटर का या फिर पानी का पाइप जो देख रहे हैं आप सी पी वी सी का, तो यहाँ पे छत को ये काट दिया गया है। अब ऊपर मैं आपको जूम करके और दिखा देता हूँ। यहाँ जो छत को काटा गया है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि वहाँ काट के सिर्फ सरिया को छोड़ दिया गया हो या उसको बेंड करके फिर वहाँ से निकाल लेते हैं। आप देखिए यहाँ पर सरिया को पूरी तरीके से काट दिया गया है, यानी सरिया में एक दूसरे का स्टील में कोई एक दूसरे का कनेक्शन ही नहीं है। छत यानी वहाँ से ज्वाइंट नहीं है, छत वो एक अलग हो गया, दूसरा अलग हो गया। तो ये वहीं से छत में क्रैक आ सकता है, वहीं से ये छज्जा टूट के गिर सकता है। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। उसका क्या उपाय है आगे मैं आपको वीडियो में बताता हूँ। देखिए अब अभी और आपको मैं आगे और भी दिखा देता हूँ। ऐसा नहीं है कि एक जगह ही सिर्फ इस छज्जे को या छत को काटा गया हो। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे करीबन पाँच छः जगह जहाँ जहाँ पानी का पाइप उतर रहा है, जहाँ जहाँ ये आप देख सकते हैं रेन वाटर का पाइप उतर रहा है, वहाँ वहाँ काटा गया है। तो अगर काट रहे थे तो ऐसा नहीं कि वहाँ पे थोड़ा सा उसको सरिया को नहीं काटते, केवल कंक्रीट को काटते, सरिया को मोड़ देते, पाइप वहाँ से निकाल लेते, लेकिन ये सब काट दिया गया है। तो उसके लिए आपको करना क्या चाहिए था, ये पाइप देख रहे हैं जब छत हो रहा है तभी ये पाइप का टुकड़ा उसमें डाला गया है, इसको स्लीव कहते हैं। तो जितना मोटा आपका पाइप उतरना है, चार इंच का छः इंच का, वो पहले ही आपको डाल देना चाहिए था। फिर आपको जब भी ऊपर से छत से पाइपलाइन उतारनी थी, चाहे रेन वाटर के या फिर पानी का, तो उसी स्लीव को आप क्या करते, इसको निकाल लेते, इसको जो आप टुकड़ा डाले हैं फिर वहीं से आप अपना चार इंच का तीन इंच का जो पाइपलाइन डालना है वो डाल लेते, और फिर आपको यहाँ पे छत का या छज्जा काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती।